Welcome back my basic class. तो क्षेत्रफल और आयत को लेकर ये हमारा चौथा video है और इसमें हमने एक सवाल लिया है। सवाल है हमारा 60 मीटर लंबे तथा 40 मीटर चौड़े maidan में एक दूसरे को काटते हुए दो मीटर चौड़े दो रास्ते हैं, तो रास्तों का क्षेत्रफल बताओ। तो यहाँ पर पहले हमने चित्र बना लिया है और आप चित्र बना के करेंगे तो आपको आसानी होगी। तो यहाँ पर हमने चित्र बना लिया है और इसमें दो रास्ते बना लिए हैं हमने। एक रास्ता है लंबाई के समांतर दो मीटर चौड़ा और एक रास्ता है चौड़ाई के समांतर, वह भी दो मीटर चौड़ा है। तो इसमें एक दूसरे को काटते हुए दो रास्ते हमने बना लिए हैं। तो पहले हम निकालेंगे लंबाई के समांतर रास्ते का क्षेत्रफल। तो यहाँ पर लिखेंगे हम लंबाई के समांतर रास्ते का क्षेत्रफल। तो क्षेत्रफल का सूत्र है लंबाई गुणा चौड़ाई। तो यहाँ पे लिख देंगे हम क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणा चौड़ाई। तो इसकी लंबाई है यहाँ से यहाँ तक कितनी है, साठ मीटर। तो यहीं पे लिखेंगे साठ गुणा और चौड़ाई है इसकी दो मीटर, ठीक है। तो साठ गुणा दो, तो ये हो जाएगा एक सौ बीस वर्ग मीटर। एक सौ बीस वर्ग मीटर बन गया लंबाई के समांतर वाले रास्ते का क्षेत्रफल। अब हम करते हैं चौड़ाई के समांतर। तो यहाँ पे लिखेंगे हम चौड़ाई के समांतर रास्ते का क्षेत्रफल। तो इसका भी लंबाई गुणा चौड़ाई करेंगे हम। तो इसकी लंबाई है यहाँ से यहाँ से यहाँ तक है चालीस गुणा और चौड़ाई तो दो मीटर ही है, तो चालीस गुणा दो, तो ये हो जाएगा अस्सी वर्ग मीटर। क्षेत्रफल को हमेशा वर्ग मीटर में लिखते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपको थोड़ा सा दिमाग यहाँ पर लगाना है। देखिए जब हमने लंबाई के समांतर रास्ते का क्षेत्रफल निकाला था इसका, तो ये बीच वाली जगह जो है उस रास्ते में आ चुकी है, ये वाली बीच वाली जगह। और जब हमने चौड़ाई के समांतर निकाला था तो ये वाली जगह फिर दोबारा से काउंट हो गई है इसमें। तो इस वाली जगह का जो क्षेत्रफल है वो दो बार जुड़ चुका है, ठीक है। हमने जब लंबाई के समांतर निकाला था तब ये जगह आ चुकी थी और जब हमने चौड़ाई के समांतर निकाला था तब भी ये जगह काउंट हो चुकी है। तो ये जगह बीच वाली जगह कम करनी है। तो ये जगह कितनी हो रही है, दो गुणा दो यानी चार वर्ग मीटर कम करना है। तो यहाँ पे हम करेंगे बीच के हिस्से, सॉरी, हिस्से का क्षेत्रफल बराबर, ये वर्गाकार हो रही है तो यहाँ पर करेंगे हम भुजा गुणा भुजा। तो देखिए ये दोनों भुजाएं इसकी दो मीटर की हो रही हैं, ये भी दो मीटर है यहाँ से यहाँ तक और यहाँ से यहाँ तक भी दो मीटर है, ठीक है। तो यहाँ पे कर देंगे हम, यानी दो गुणा दो, तो ये हो जाएगा हमारा कितना, चार वर्ग मीटर। अब क्या करना है, ये चार वर्ग मीटर आपको किसी एक में से घटा देना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कुल, <clears throat> यहाँ पर लिखेंगे कुल क्षेत्रफल बराबर, तो लंबाई के समांतर हो रहा था हमारा एक सौ बीस, एक सौ बीस प्लस चौड़ाई के समांतर हो रहा था अस्सी, तो ये हो गया हमारा दो सौ वर्ग मीटर। इसमें से ये चार वर्ग मीटर घटा देना है क्योंकि ये वाला हिस्सा जो है दो बार काउंट हो चुका है, तो इसको इसमें से माइनस कर देना है, माइनस चार वर्ग, चार वर्ग मीटर, तो इसको इसमें से घटा दीजिए आप, तो यहाँ पे बचेगा एक सौ छियानवे वर्ग मीटर। ये इसका आंसर जो है आ चुका है। दोनों रास्तों का जो क्षेत्रफल है वो एक सौ छियानवे वर्ग मीटर आ गया है। तो उम्मीद करता हूँ सवाल आपकी समझ में आ गया होगा। फिर भी आपका कोई डाउट है तो कमेंट कर सकते हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें। चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलता हूँ अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।